कर्नाटक में कांग्रेस की जीत के बाद कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने बीजेपी पर करारे बोल बोलते हुए कहा कि बजरंग बली के नाम पर राजनीति कर रहे बजरंग बली ने बीजेपी को करारा झटका दिया है। चुनाव में धर्म ना आए, लेकिन देश के प्रधानमंत्री ने धर्म लाने का फैसला किया। जनता ने आज इसका जवाब दिया है। साथ ही उन्होंने कहा कि कांग्रेस महाराष्ट्र राज्य के चुनाव में भी कांग्रेस नंबर वन रहेगी। महाराष्ट्र की जनता का वोट कांग्रेस के पक्ष में है। अगर बीजेपी विपक्ष में लड़ने का स्टैंड ले रही है तो हम उनसे लड़ने का काम कर रहे हैं।
नाना पटोले ने मंदिर में आरती के बाद कहा कि मैं हनुमान का भक्त हूं, मैं शनिवार को मंदिर जाता हूं, मैं हनुमान जी का उपासक हूं। राम रहीम को अलग नहीं किया जा सकता, लेकिन बीजेपी राजनीति के लिए दोनों को अलग करने का काम कर रही है। साथ ही उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में भी कांग्रेस नंबर वन पर रहेंगी, राज्य के चुनाव में भी कांग्रेस नंबर वन पार्टी बनकर ही रहेगी। साफ है कि महाराष्ट्र की जनता का वोट कांग्रेस के पक्ष में है। अगर बीजेपी विपक्ष में लड़ने का स्टैंड ले रही है तो हम उनसे लड़ने का काम कर रहे हैं। साथ ही नाना पटोले ने कहा कि राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी हो या फिर खड़गे जी हो, इनकी शालीनता, सौदेबाजी और लोगों को ब्लैकमेल करने का नहीं है। ब्लैकमेलिंग करने वाले सत्ता में बैठे हैं। इस चुनाव से साफ है कि जनता ने दिल्ली की झूठी व्यवस्था और कर्नाटक की भ्रष्ट व्यवस्था को खारिज कर दिया है। INBCN news के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।